Hi friends, welcome to C G L Aptitude Pathshala. मैं jp sir के आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ इस चैनल में। तो हम लोग VOCAB SHOW हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। आज डे फाइव है और हम लोग काफ़ी अच्छे वर्ड्स सीखेंगे, ऑलमोस्ट फोर्टी प्लस वर्ड्स हो जाता है, ठीक है। और वीडियो के बाद you will find the P D F link below, तो उसको भी आप डाउनलोड कर लीजिए। और हम लोग और टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, तो सीधा हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, तो फर्स्ट फर्स्ट जो स्लाइड होगा, yes, okay, chauvinism is the first word, chauvinism. Okay, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, आ, आपने शायद पढ़ा भी होगा और ये एसएससी एग्जाम में पहले पूछा गया हुआ ये चॉविनिज्म, ठीक है। इसका मीनिंग है कि एक्सेसिव और ब्लाइंड पैट्रियटिज्म, एक्सेसिव और ब्लाइंड पैट्रियटिज्म, इसका दो मीनिंग होता है। एक तो ये एक्सेसिव और ब्लाइंड पैट्रियटिज्म, और एक होता है कि an attitude of superiority towards members of the opposite sex, ठीक है। ये एक और एक मीनिंग होता है, जैसे मेल मेंबर्स हो गया, अगर वो सुपीरियर वो शो करते हैं वुमेन के ऊपर तो उसको हम लोग चॉविनिज्म बोलेंगे उसको। ओके, पहला मीनिंग हो गया पैट्रियटिज्म एंड सुपीरियर बिहेवियर बोल सकते हो आप, ठीक है, of one sex over other, ठीक है। तो that is, और इसका हिंदी मीनिंग है अंध देशभक्ति, ठीक है। और एक इसका मैंने ट्रांसलेट नहीं किया because ये सफिशिएंट है मीनिंग को एक्सप्लेन करने के लिए। ओके, तो चलिए मूव ऑन करते हैं, हम लोग synonyms सीखते हैं। हम लोग synonyms काफी इंपॉर्टेंट है। जिंगोइज्म एक वर्ड है, very important word. Jingoism is the noun, jingoistic adjective हो जाएगा इसका। Then nationalism, nationalism ये होता है कि अगर आप एक्सेसिव पैट्रियटिज्म शो करते हो ना तो उसको हम लोग नेशनलिज्म बोलते हैं। ये डिबेट काफी चल रहा था अभी, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। Next third word is fanaticism. Fanaticism, अगर आप एक्सट्रीम व्यू पॉइंट्स रखते हो तो हम लोग उसको बोलते हैं फैनेटिज्म, फैनेटिसिज्म। और जो लोग होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं फैनेटिक्स, ठीक है। आपने पढ़ा होगा कि रिलीजियस फैनेटिक्स, ठीक है। तो ये ये सब word very important word. Okay, then let's move on the antonyms. Antonyms जो पहला है कैंडोर। कैंडोर ये क्या शो करता है? कैंडोर का मीनिंग होता है एक्चुअली एक और, अब इसका मीनिंग होता है फेयरनेस, मतलब ऑनेस्ट, ऐसा फेयरनेस, मतलब ये कुछ एक्सट्रीम है, ये बायस्ड ओपिनियन है कि नहीं, एक्सेसिव पैट्रियोटिज्म। तो कैंडोर जो है फेयरनेस मीन करता है। Okay, clemency, clemency again means the same thing, mildness. आपने सुना होगा क्लीमेंट वेदर, क्लीमेंसी मर्सी भी होता है, ठीक है, जहां पे आप मतलब मर्सी मतलब बायस नहीं हुआ आप, ठीक है, fair fair. Okay, next third word is tolerance. Tolerance ये वर्ड आपने काफी काफी सुना होगा आपने। Okay, so these are the antonyms. तो हम लोग ये जो आप देख, आप इमेज को देख लो एक बार फिर से एक बार, ये सब कुछ जस्टिफाई करता है यहाँ पे। ओके, तो ये सिंबलाइज करता है मेल को, ठीक है। ये जो सिंबल है ये सिंबलाइजेस मेल, तो ये जो है it shows male chauvinism, it shows it shows male chauvinism. तो सेंटेंस भी हम लोगों ने लिखा है यहाँ पे, usage, a male chauvinist always tries to disrespect women.
ठीक है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल if you see, अगर आप डोनाल्ड ट्रम्प का देखोगे ना आप वीडियोस में, वो काफ़ी ऐसे इंसल्टिंग वर्ड्स काफ़ी यूज़ करते हैं, ओके। तो उनको ऐसा बोला जाता है मेल चॉविनिस्ट, अगर आपने इंटरव्यू उनका देखा होगा, ठीक है। तो हम लोग ब्रीफली समराइज कर देता हूँ मैं, चॉविनिज्म, एक्सेसिव और ब्लाइंड पेट्रियटिज्म, आगे जो एक और मीनिंग है उसको देख लीजिए, देश अंध देशभक्ति, ठीक है। synonyms है jingoism, nationalism, fanaticism, okay. Antonyms हो गए candour, clemency, tolerance, okay. Sentence यहाँ पे है, ओके। तो let's move on to the next slide. Okay, profound, profound एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रोफाउंड, प्रोफाउंड ये आपने सुना होगा, बहुतों को मीनिंग पता होगा, लेकिन मैंने जो ये वर्ड सिलेक्ट किया है because of the synonyms, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ओके। इसका मीनिंग तो पता, वेरी ग्रेट और इंटेंस, ठीक है, वेरी ग्रेट और इंटेंस प्रोफाउंड का मीनिंग होता है। अगाध, अगाध होता है अत्यंत, great, very intense, okay, simple meaning है, लेकिन इसके जो synonyms है वो काफी इंपॉर्टेंट है। रेकॉन्डाइट, ठीक है, रेकॉन्डाइट, ठीक है, एब्स्ट्यूज, अनफैथमेबल, मतलब ऐसा कि मतलब और एक सिनोनिम हो गया मतलब कि डीप, डीप मतलब इतना मतलब इंटेंस ग्रेट है कि बहुत कम लोग उसको समझ पाते हैं, ठीक है, इसका मीनिंग। और एक और एक इंपॉर्टेंट वर्ड है इसोटेरिक, ये भी आप लोग लिख सकते हो। इसोटेरिक मतलब क्या होता है कि मतलब it is known by very very few people, esoteric, esoteric, okay, esoteric known by very few people, क्योंकि का, काफी वो प्रोफाउंड है, काफी वो ग्रेट है, काफी इंटेंस है because of this. Recondite, abstruse, unfathomable, deep, esoteric, okay. Now let's move on to the antonyms. अगर देखिए, अगर ग्रेट हो गया, बहुत ग्रेट है, इंटेंस है, तो शैलो, ठीक है, डीप मैंने बोल दिया आपको सिनोनिम डीप है, तो शैलो मतलब ऊपर ऊपर का, डीप नहीं है वो, शैलो है, ओके। नेक्स्ट सुपरफिशियल, फैसाइल, ये काफी, this a very important word, इसको आप लोग लिख लीजिए आप लोग, वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड फैसाइल, ओके। तो ये तीन हो गए एंटोनिम, शैलो, सुपरफिशियल मतलब ऊपर ऊपर का होता है ना, हम लोग बोलते हैं ना सुपरफिशियल नॉलेज, जिसको डीप नॉलेज नहीं होता है, सुपरफिशियल नॉलेज, तो ये उसका एंटोनिम हो गया प्रोफाउंड का। Then facile, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको प्लीज मार्क कर लीजिए, प्लीज नोट डाउन कर लीजिए इसको, ओके। देखिए ये इमेज सब कुछ सिग्निफाई करता है, सब कुछ एक्सप्लेन कर देता है। ये the person is is in very मतलब इंटेंस थिंकिंग, मतलब काफी वो डीपली उसको uh, सोच रहा है वो, okay. There is a profound usage, there is a profound difference between information and meaning, okay. Information मतलब क्या होता है, कुछ fact, okay. Meaning is what, meaning is, meaning का मतलब एसेंस, ठीक है। तो दोनों में काफी फर्क है, एक तो हो गया फैक्ट इंफॉर्मेशन और एक मीनिंग एसेंस उसका मेन चीज, ओके। तो there is a difference between information and meaning, ठीक है। प्रोफाउंड, वेरी ग्रेट और intense, recondite, abstruse, unfathomable, antonym shallow, superficial, facile, and the sentence यहाँ पे है।
तो चलिए हम लोग मूव करते हैं third word. Okay, narcissism. Narcissism is a very important word. ये आपका स्पेलिंग एरर भी आ सकता है क्योंकि आपको दिख रहा है यहाँ पे दो एस है, यहाँ पे सिंगल एस, तो काफी कुछ इन लोग यहाँ पे सिंगल एस देके यहाँ पे डबल एस देके तो उसको क्वेश्चन बना सकता है, स्पेलिंग एरर के क्वेश्चन बना सकता है वो। इसका मतलब है कि excessive interest in oneself and one's physical appearance. Okay, अगर आप बहुत ज़्यादा आप अपने जो अपीयरेंस है उसके ऊपर आप बहुत ज़्यादा फोकस करते हो तो उसको हम लोग बोलते बोलेंगे क्या बोलेंगे, नार्सिसिज्म। ये नाउन हो गया और वो उस पर्सन को हम लोग क्या बोलेंगे, narcissistic, T I C. Okay, narcissistic will be the adjective. ये नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ओके, इगोइस्टिक मतलब काफी सेल्फ सेंटर्ड है, मतलब सिर्फ अपने बारे में सोचते रहता है, उसको लगता है कि मैं सबसे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हूँ, ठीक है। ये आपका सबसे परफेक्ट एग्जाम्पल मिलेगा आपको जो हमारे जो सेलिब्रिटी होते हैं ना, तो they have this kind of एक फीलिंग। ओके, तो अहंकार कह सकते हो आप एक तरह से। ओके, तो चलिए हम लोग मूव ऑन करते हैं synonyms. Okay, vanity. Vanity is a very important word. Vanity आपने सुना होगा, सेलिब्रिटी लोग काफी वैनिटी व्हीकल, वैनिटी कार लेके आते हैं। ओके, तो वैनिटी इसी से आया नार्सिस, क्योंकि उन लोग they feel that they're important, काफी इंपॉर्टेंट है उन लोग। Smugness, smugness, vanity and haughtiness, haughtiness, ये तीन काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है। Okay, vanity, smugness and haughtiness. Okay, these are the synonyms. Antonyms इसके हो गए कि ह्यूमिलिटी, अगर आप बहुत ज्यादा आप if you are showing that you are you are so many so so much important, तो ह्यूमिलिटी उसका पूरा उल्टा हो जाएगा। Okay, humility, humble. Okay, meekness मतलब पोलाइट है वो, polite, meekness, politeness, unselfishness. Okay, so these are the antonyms and the picture picture सबको समराइज कर रहा है ये, ठीक है। ये अपने बारे में कितना कुछ सोचता है अपने बारे में, दिख रहा है आप लोग आपको। The head itself is showing that he feels that is very important. तो let's move on to the sentence. Narcissistic personalities tend to have an exaggerated exaggerated sense of self importance. They feel they are very important. Okay, वो भी कैसा है कि exaggerated मतलब बहुत ज्यादा exaggerated. Okay, so let's move on to the uh, fourth word. Yes, stultify. Stultify is a very important word. Okay, it's a, ये verb है ये stultify, ठीक है। Cause to lose enthusiasm and initiative, cause to lose enthusiasm and initiative, इसका मीनिंग है इसका, ठीक है। उत्साह खोना, उत्साह जो आप if you lose the enthusiasm that is called stultify. Okay, verb है ये। तो let's discuss the synonyms. Okay, enfeeble, enfeeble, ठीक है। ओके, इंपीड करना, इंपेयर करना, मजल करना, muzzle, muzzle, impede, enfeeble, these are the synonyms of stultify. और भी आप लिख सकते हो, इंपेयर लिख सकते हो आप, ठीक है, बहुत सारे इसके हो जाएंगे इसके, इंपेयर, इंपेयर, ठीक है, ये भी हो जाएगा, एक अच्छा सिनोनिम इसका हो जाएगा इसका। और एक वर्ड है एनर्वेट। एनर्वेट, एनर्वेट का मतलब होता है कि टू लूज एनर्जी, एनर्वेट, ये भी इसका एक अच्छा सिनोनिम हो जाएगा इसका स्टल्टिफाई का। Okay, enfeeble, impede, muzzle, impair, enervate, कितने सारे वर्ड हो गए ये। Okay, let's discuss the antonyms.
अगर अगर स्टल्टिफाई मीन्स होता है कि एंथुसियाज्म को लूज करना, then strengthen करना हो जाएगा इसका ऑपोजिट, स्ट्रेंथन करना, ठीक है। एलिवेट करना, अपना जो सिचुएशन है उसको इंप्रूव करना, मतलब एंथुसियाज्म में राइज होना, that is called elevate. Okay, excite, yes, because you are lacking in enthusiasm, अभी आप एक्साइटेड हो रहे हो, फुल ऑफ एनर्जी, ठीक है। एनर्जाइज भी हो सकता है इसका एक, एनर्जाइज एंटोनिम, ओके। तो antonyms ये हो गए, okay. Stultify, cause to lose enthusiasm, enfeeble, impede, muzzle, antonyms, strengthen, elevate, excite, energize. Again मैंने लिख दिया इंपेयर और एनर्वेट, ओके। ये देखिए आपका इमेज इमेज <laughs> ठीक है, ये यहाँ पे फंस गया है। Then he gave up and he lost all his enthusiasm to live the mouse, okay. Usage, the government has been stultified by bureaucracy. आपको पता है ब्यूरोक्रेसी में काफी रेड टेपिज्म काफी होता है, तो इसके कारण क्या होता है कि जो फाइल मूवमेंट वो काफी स्लो होता है, तो जो काम जो होते हैं इंपॉर्टेंट वर्क्स वो स्लो हो जाते हैं, तो एंथुसियाज्म जो है वो लूज हो जाता है वो, एंड इनिशिएटिव आल्सो। तो let's move on to the last word, censure. Censure is a very important word, okay. It's a noun basically. Strong criticism और डिसअप्रूवल, इसका मीनिंग है स्ट्रॉन्ग क्रिटिसिज्म और डिसअप्रूवल, निंदा करना, दोष लगाना, ओके। सेंस्योर नाउन है यहाँ पे, सेंस्योर एज ए वर्ब भी यूज होता है, वर्ब भी यूज होता है ये, okay. Same same word, same word will be use as verb. Strong criticism और डिसअप्रूवल, निंदा करना, दोष लगाना। Let's discuss the, इसके बहुत सारे आपको synonyms आपको मिल जाएंगे। एक तो रिप्रोच हो गया, रिप्रोच ये एज ए नाउन ही है यहाँ पे, और ये वर्ब भी होता है रिप्रोच, ओके। रिप्रोच हो गया, सेम नाउन होगा, सेम वर्ब भी होगा, वर्ब, ओके। एंड कैस्टिगेशन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसका जो वर्ब होगा कैस्टिगेट, कैस्टिगेट। आप देखना प्रीवियस ईयर ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये कैस्टिगेट, कैस्टिगेशन ये वर्ब है। कैस्टिगेशन का मेन मीनिंग हो गया कि सेंश्योर करना, मतलब स्ट्रांगली डिसअप्रूव करना, क्रिटिसाइज करना। Reprimand, okay, both as a noun as a verb, same same word meaning करेगा, नाउन और वर्ब, ओके। रिप्रीमेंड करना क्या होता है, सेंश्योर करना, स्ट्रॉन्ग क्रिटिसिज्म, रिब्यूक, रिब्यूक भी इसका एक सिनोनिम हो जाएगा इसका एक, मैं मिटा दूंगा इसको, ओके। तो you can write down, आप और भी आप सिनोनिम लिख सकते हो, आप सिनोनिम रिब्यूक करना, ठीक है। रिप्रूफ, ये भी अच्छा वर्ड है, reproof, okay. These are the good synonyms of this one, rebuke, reproof, okay. Let's discuss the antonyms. अगर देखिए, अगर क्रिटिसाइज कर रहा है तो एक्सटोलमेंट, एक्सटोलमेंट क्या होता है, प्रेज करना होता है, प्रेज, प्रेज का प्रेज is a, ठीक है, एक्सटोल करना, एक्सटोल ये नाउन हो गया, ये एक्सटोल is the verb, ठीक है। इसका मतलब होता है कि प्रेज करना, प्रेज, तारीफ करना, क्रिटिसाइज का उल्टा हो गया ये, ओके। एप्रोबेशन, Again same thing, praise करना। एप्रोबेट, एप्रोबेट अगर आप लिखते हो A P P R O B A B A T E, ये इसका वर्ब हो जाएगा। ओके, इसका मतलब यही है कि प्रेस करना। Then again plaudit, plaudit is a very important, okay, it's a noun. Plaudit, plaudit मतलब होता है कि प्रेस करना। ओके, तो we have discuss everything now. Censure, strong criticism और डिसअप्रूवल, synonyms कर लेते हैं, reproach, castigation, reprimand, rebuke, reproof. Okay, ये आपको इमेज सब कुछ एक्सप्लेन करता है आपको। सेंस्योर, ठीक है, काफी क्रिटिसिज्म हो रहा है, क्रिटिसाइज कर रहे हैं यहाँ पे। Then usage, the country faces international censure, okay, criticism for its alleged involvement in the assassination. कहीं तो असैसिनेशन हुआ है तो उसके कारण क्या हो रहा है कि कंट्री में कंट्री ने काफी सेंस्योर क्रिटिसिज्म काफी फेस किया उसने, ठीक है, मतलब कंट्री ने कुछ एक्शन नहीं लिया होगा ताकि इस इस केस को सॉल्व करने के लिए। ये रिसेंटली आपके सऊदी अरेबिया में एक कंट्री में उनके डिप्लोमेट को किल किया गया था एक कंट्री में दूसरे में, तो काफ़ी there was censure. Okay, तो ठीक है, हम लोगों ने डिस्कस कर लिया सारे वर्ड्स। तो इसका डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको Pdf मिल जाएगा, इसको डाउनलोड कर लीजिए और अपने आ, उसको कंपाइल करके एक बड़ा Pdf बना लीजिए ताकि सब कुछ आपका एक ही फाइल में हो जाए। ओके गाइस, तो ऐसे हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ओके, और और अच्छे अच्छे वर्ड्स सीखेंगे। चलिए बाय।